दोस्तों, ये कहानी एक जापानी योद्धा की है जो टाइम ट्रैवल कर कर 1850 से 2050 में पहुंच जाता है। कहानी की शुरुआत हमें तकाची की आंख खुलते हुए बताई जाती है, जहां वो टाइम ट्रैवल कर कर 2050 में पहुंच जाता है। 1850 में वो एक नामचीन samurai है और ऐसी ही किसी बात पे जापान के राजा उसे जेल में कैद कर देते हैं और अगले दिन उसे फांसी की सजा होने वाली होती है। तकाची कंफ्यूज हो जाता है और सोचने लगता है ये मैं कहाँ आ गया, और उसे याद होता है कि अगले दिन तो मैं जेल में था, अब मैं कहाँ पहुँच गया हूँ। तकाजी की नज़र जब खेलते हुए लोगों पे जाती है तो वह हैरान हो जाता है और उसे ऐसा लगता है वो दूसरी सिटी में है और उसे ये नहीं पता होता है कि वो टाइम ट्रैवल कर कर आया है। और लोग जब उसे देखते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है ये ड्रामा में samurai का किरदार निभाकर आया है। तभी उसके पीछे से वो एक बस का हॉर्न सुनता है और वो उसे देखकर घबरा जाता है और वो बस बहुत तेज़ी से निकल जाती है क्योंकि उसने अपनी ज़िंदगी में ऐसी कोई चीज़ नहीं देखी है। तभी आगे हमें बताया जाता है एक लड़का जिसका नाम थोरा है, वो अपनी गर्लफ्रेंड हारुका को अपनी बाइक बताने लगता है। तभी तकाजी थोरा से उसके टाउन का एड्रेस पूछने लगता है और थोरा उसे उसके samurai ड्रामे के बारे में पूछता है और ये बात सुनकर तकाजी नाराज़ हो जाता है और वहाँ से चला जाता है। हारुका तकाजी की एक फ़ोटो क्लिक कर लेती है। तकाजी सामने एक मॉल में चला जाता है और वहाँ जाने के बाद वो एक सेब उठा लेता है और मॉल के मैनेजर से कहता है मैं तुम्हें इसके पैसे बाद में दे दूंगा। और उसे देख के मॉल का मैनेजर डर जाता है और वो उसे जाने देता है। तकाजी सुकून से बैठ के सेब खा रहा होता है। तभी एक पुलिस ऑफिसर उसके पास आता है और उसे कहता है तुमने मॉल में चोरी की थी, तुम्हारे नाम की कंप्लेन आई है। तभी तकाजी उस पुलिस ऑफिसर को पीट कर भागने लगता है और उसे पकड़ने के लिए बहुत सारे पुलिस ऑफिसर उसका पीछा करने लगते हैं और हारुका ये घटना रिकॉर्ड कर कर अपने इंस्टाग्राम पर शेयर कर देती है। तकाजी दौड़ते दौड़ते एक होम के सामने गिर जाता है और वो होम एक स्कूल मास्टर का है जिसका नाम सायरन है। अगले सीन में हमें बताया जाता है सायरन तकाजी से कहता है तुम्हें पता है तुम 2 दिन के बाद उठ रहे हो और तुम्हें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने पुलिस का केस संभाल लिया है और वैसे भी सेब चुराना इतना बड़ा कोई गुनाह नहीं है। और तकाजी उसे samurai स्टाइल में शुक्रिया अदा करता है और सायरन से कहता है मैं एक samurai योद्धा हूँ और मेरा नाम तकाजी है। तकाजी इस चीज़ से अनजान होता है कि वो टाइम ट्रैवल कर कर भविष्य में आ गया है। उसे ऐसा लगता है कि वो अब भी उसी की दुनिया में है। सायरन तकाजी की बर्थ डेट पूछता है। तभी तकाजी उसे बताता है मेरा जन्म 1830 में हुआ है। तभी सायरन तकाजी से कहता है तुम्हें पता है तुम कौन से ईयर में हो? तकाजी कहता है मुझे नहीं पता।
वो उसे बताता है तुम 200 साल आगे आ गए हो। नेक्स्ट डे हमें तकाजी को सायरन के घर पे काम करते हुए बताया जाता है। तभी हमें वहाँ तोरा को भी बताया जाता है जो कि वो सायरन का ग्रैंडसन है। तोरा भी सायरन के साथ वहीं रहता है और वो तकाजी को नापसंद करता है। आगे हमें बताया जाता है तोरा और हारुका एक कॉफ़ी शॉप में बैठे हैं। तभी हारुका तोरा से कहती है तुम्हें पता है वो samurai का वीडियो वायरल हो गया है और वो मुझे अच्छा लगता है। ये बात सुनकर तोरा हारुका पे गुस्सा हो जाता है। और दूसरी तरफ तकाची एक गिफ्ट शॉप में जाता है और एक गिफ्ट परचेज करता है और वो उसी मैनेजर के पास जाता है जिसने उस पर चोरी का इल्ज़ाम लगाया था और वो गिफ्ट उसे दे देता है। और आगे हम सायरन और तकाजी को एक रेस्टोरेंट में देखते हैं। सायरन तकाजी से कह रहा होता है अब तुमने आगे का क्या सोचा है। तभी तकाची उसे ये कहता है मैं फिर से अपने टाइम में वापस जाना चाहता हूँ। तभी सायरन उसे कहता है तुम्हारे लिए मेरे पास एक काम है, क्या तुम मेरे स्कूल में नौकरी कर सकते हो। अगले दिन तकाची स्कूल चला जाता है और उसे देख के सारे स्टूडेंट बहुत खुश हो जाते हैं और तकाची उन स्टूडेंट से घुल मिल जाता है और वो स्टूडेंट तकाची को नई नई चीज़ें सिखाने लगते हैं जैसे कि मोबाइल यूज़ करना। और तकाची बहुत फेमस हो गया था। सारे स्टूडेंट के पेरेंट्स उसे अच्छे अच्छे गिफ्ट और खाने पीने की चीज़ें दे रहे होते हैं। तभी आगे हमें बताया जाता है एक लड़का तकाची की वीडियो देखते हुए कुछ लड़कियों को देखता है और तकाची को सर्च करते हुए वो सायरन के घर पहुंच जाता है। जैसे कि वो लड़का तकाची को बहुत पहले से पहचानता है। तभी तकाची को पता चलता है रोमिस भी 6 साल पहले टाइम ट्रैवल कर कर भविष्य में आया है और वो एक जर्नलिस्ट का काम कर रहा है। और वो तकाची को लेकर अपने शहर जाता है और उसे उसकी मूर्ति बताता है और कहता है जो तुमने भूतकाल में इतने सारे अच्छे अच्छे काम किए तो लोगों ने तुम्हारी याद में तुम्हारी मूर्ति बनाई है और ये जानकारी मुझे यहाँ पर आने के बाद मिली और हम समय यात्रा करके 200 साल आगे आ गए हैं। और उसे ये कहता है तुम भूतकाल के बारे में इतना मत सोचो, यहाँ पे लोगों की ज़िंदगी कितनी अच्छी है। तभी तकाची लोरा को पीटते हुए कुछ लोगों को देखता है और वो टपोरी लोरा से पैसे छीन रहे होते हैं। तभी वहाँ पे तकाची और रोमिन्स पहुँच जाते हैं। तभी तकाची रोमिन से कहता है तुम वहाँ पे आराम फरमाओ, इनके तो मैं अकेले ही छक्के छुड़ा दूंगा। और देखते ही देखते वहाँ 15 लोग आ जाते हैं और तकाची सबको धूल चटा देता है और थोरा को बचा लेता है। तभी आगे हम रोमिन्स को देखते हैं। वो तकाची से कहता है मैं अपने शहर जा रहा हूँ, क्या तुम मेरे साथ चलोगे। तभी तकाची उसे कहता है मैं अपने स्कूल की टीचर की ज़िंदगी में खुश हूँ। अगली सुबह तोरा तकाची से माफ़ी मांगता है और कल रात की घटना के लिए शुक्रिया अदा करता है। तकाची और तोरा आइसक्रीम खा रहे होते हैं और तोरा को पता चल जाता है कि तकाची वास्तविक मूल रूप से सच्चा samurai है और तोरा उसे कहता है मैं तुम्हारा विद्यार्थी बनना चाहता हूँ। तकाची उसकी बात मान जाता है।
अगली रात तकाची के घर एक पुलिस वाला आता है और वो उस रात की फाइट के बारे में पूछने लगता है। तोरा समझ जाता है तकाची ने उस रात उन टपोरी लड़कों को पीटा था।
शायद वो इंस्पेक्टर इसीलिए तकाजी को अरेस्ट करने आया है और वो इंस्पेक्टर तकाजी को पुलिस स्टेशन ले जाने लगता है। तभी वहाँ तकाजी के विद्यार्थी उस इंस्पेक्टर को रोकने लगते हैं और इसका फायदा उठाकर तोरा तकाजी को बाइक पे लेकर भाग जाता है और उनका एक ट्रक से एक्सीडेंट हो जाता है। जैसे थोड़ा उठता है तो तकाजी वहाँ से गायब हो जाता है। तकाजी वहाँ होता ही नहीं है। उस दिन से तकाजी का कोई अता पता नहीं होता। कुछ समय बीतने के बाद सायरन को एक जापान की बैंक से कॉल आता है और वो बैंक का मालिक सायरन से कहता है कि तुम्हारे नाम की एक चिट्ठी है और वो चिट्ठी 150 साल पुरानी है और आज के ही दिन तुम्हें चिट्ठी देनी थी, तुम्हें मैंने इसलिए कॉल किया है। सायरन और तोरा जब वो चिट्ठी पढ़ते हैं तो उसमें तकाजी ने लिखा होता है कि मैं अपने समय में वापस आ गया हूँ। और आगे हमें बताया जाता है तकाजी के दोस्त उसकी मजाक उड़ा रहे होते हैं कि तुम कल मरने वाले हो, लेकिन तकाजी को पता होता है कि दुनिया आगे और भविष्य में और भी उज्जवल होने वाली है। तकाजी कुछ नहीं कहता, बस चुप होता है। और मूवी की एंडिंग में हमें बताया जाता है तकाजी सुकून से बैठकर अपनी सजा का इंतजार करता है और यहाँ मूवी की एंडिंग हो जाती है।